नमस्कार दोस्तों स्वागेते आप सबका आज के इस वीडियो में आप लोगों के सामने एक बहुत बड़ी खबर आ रही है SSC में वो लोग पकड़े गए हैं जो स्कैम करवाते थे जो करीब 15 लाख रुपए लेते थे और उन्होंने ये कबूल किया है कि 15 लाख रुपए लेते थे हम और SSC में शुरू से आखरी तक लोगों को पास कराते थे आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि वो कौन से लोग हैं उनकी कुछ फोटो में अपलोड करने वाला हूं कुछ मैं आप लोगों को यह बताऊंगा कि यह लोग वही हैं जो और इनके पास बहुत सारे रुपए लैप्टोप पैंड्राइब फोन हार्डिस्क और भी पूरे निउस पेपर बता रहें इनके बारे में तो चलिए मैं आप लोगों को बताता हूं कि तो दोस्तों यही है वो लोग यही वो सरगना है जो यह लोग चीटिंग कराते थे आपके सामने हैं यह चार लोग हैं और भी बहुत सा और भी कई लोग पकड़े गए हैं यह में है जो चीटिंग कराते थे तो इनकी सकल देखे और इनका हाला कि नीजबढ़ में इनको हाइलाइट नहीं किया हुआ है तो यह वही लोग है और इनके साथ में जो कंटेंट्स मिले हैं अप वो देख सकते हैं यह देखे लैप्टोफ्स कितने हैं फोन है और भी बहुत स और भी बहुत सारे पकड़े गए अभी यह सारा नहीं है लेकिन इन लोगों के साथ जो होगा वो तो अब भगवानी जाने की क्या होगा तो यही बताना था मुझे आप लोगों को तो अब जो होगा वो तो सबको सबके सामने रिजल्ट होगा अब तो लगता है कि कि SSC अपने एक्जाम को कैंसिल करेगी और करना भी चाहिए क्यों नहीं क्योंकि जिन लोगों के साथ नाइनसाफी है उन्हें भी नयाय मिलना चाहिए और अब तो सुप्रीम कोट और हाई कोट भी स्टूडेंट का साथ देंगे जो इतनी दिनों से प्रोटेस्ट कर रहे थे और 31st को जो प्रोटेस्ट है जो 31st को प्रोटेस्ट है उसमें ये बात तो सामने आ जाएगी कि SSC क्या आपने एक्जाम कैंसिल कर रही है यह नहीं कर रही है और हुँ और कैंसिल करेगी नहीं करेगी स्टूडेंट्स का लाइफ थोड़ी नबर बात करेगी है तो चलिए द दोस्तों फिर आप लोग मेरे पेज को सब्सक्राइब कर लें और जादा से जादा सेयर करें और फ्रेंड्स मैं चाहता हूं कि आप मेरी वीडियो को पूरा देखा करें ठीक है चलो थैंक्यू